So hey everyone welcome back welcome back to RADHIKA CLASSES। तो भाई आज एक छोटा सा discussion how to manage physics with English preparation, जो आपका टर्म टू बोर्ड्स का इंग्लिश एग्जाम होने वाला है, जिसके अंदर आपको प्रिपरेटरी हॉलीडेज की फॉर्म में सिक्स डेज का गैप मिला था। क्या उन गैप्स के बीच में जो अब चार दिन बचे उन गैप्स के बीच में क्या हमें Physics रिवाइज करनी चाहिए या नहीं रिवाइज करनी चाहिए, और अगर करनी है तो किस तरीके से करनी है, क्या हमारा शेड्यूल होना चाहिए, क्या हमारा पैटर्न होना चाहिए रिवाइज करने का। आज एक छोटा सा डिस्कशन है और ये डिस्कशन यार डिमांडेड वीडियो है स्टूडेंट की, क्योंकि स्टूडेंट बहुत ज्यादा परेशान थे इस चीज से, सर Physics को पढ़े या ना पढ़े, इंग्लिश पे ध्यान दे या Physics पे ध्यान दे, क्योंकि Physics की प्रिपरेशन एक डिफिकल्ट टास्क है, कैसे उसको कंप्लीट करेंगे और कैसे नहीं करेंगे। तो क्या इस चार पांच दिन के टाइम में हम अपने Physics को प्रिपेयर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या करना है या नहीं करना, वो हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो how to manage Physics with English preparation term two boards, और ये आपके साथ इसके अंदर मैंने कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दिया यार। अब हमारे पास Physics के अंदर दो टाइप के बच्चे होंगे यार। अब ये आप लोग खुद पहचानोगे आप कौन सी कैटेगरी में लाई कर रहे हो, whether you are prepared for Physics और not. If you are not prepared, आपको दो घंटे किसी तरीके से निकालने हैं, क्योंकि यार देखो Physics एक ऐसा एग्जाम है जिसके अंदर प्रिपेयर होने के साथ साथ रिवीजन बहुत जरूरी है। रिवीजन का शेड्यूल ऑलरेडी अपलोड हुआ हुआ है, कैसे हम आपको रिवाइज करवाने वाले हैं वो हमारी जिम्मेवारी है, लेकिन यार आपको एक बार पढ़ना जरूर है। कैसे हम इसको पढ़ सकते हैं मैं आपको बता रहा हूं। अभी आज नाइन्थ ऑफ मई है, आपका एग्जाम थर्टींथ को होने वाला है इंग्लिश का। अभी हमारे पास तीन से चार दिन उसके अंदर पड़े हुए हैं। तो अगर इन तीन चार दिन को अगर मैं यूटिलाइज कर लूं, क्या तीन चार दिन के अंदर मैं क्या कुछ Physics के अंदर कर पाऊंगा, तो उसके लिए मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूं यार। अब जो बच्चे प्रिपेयर नहीं यार, उनको एटलीस्ट टू दो घंटे तो Physics को देने ही देने, और उन दो घंटे में वो क्या करने वाले, वो अपने चैप्टर्स के वन शॉट लगाने वाले हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सब कुछ मिल जाएगा, आपको वन शॉट की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आपको PYQs की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा Physics के लिए, और आपको जो भी डिटेल्स रिक्वायर्ड है, जैसे हमारे पास बात करूं चाहे ऑल इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस है, चाहे हमारे पास ग्राफ्स की वीडियो है, वो सारी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो भाई आ, उनको दो घंटे यूटिलाइज करने बहुत जरूरी होंगे, क्योंकि अगर वो दो घंटे यूटिलाइज नहीं करेंगे तो आने वाले सात दिन में वो सिर्फ चैप्टर को पढ़ पाएंगे, रिवाइज नहीं कर पाएंगे। वो सात दिन बहुत है, उन सात दिन में प्रिपरेशन हो सकती है, लेकिन उन बच्चों की प्रिपरेशन करनी थोड़ी सी डिफिकल्ट होगी जो अभी तक बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं है। तो अगर आप प्रिपेयर नहीं हो तो इन तीन चार दिन के अंदर तीन चार चैप्टर के वन शॉट निपटा लो, शॉर्ट नोट्स बना लो, बढ़िया तरीके से नोट्स बना लो। उन नोट्स को रिवाइज करने के लिए हम आपके पास रिवीजन सीरीज लेके ही आ रहे हैं, जो हमारे पास बढ़िया तरीके से बहुत अच्छे तरीके से शेड्यूल होने वाली है, लाइव क्लासेस के अंदर आपको पढ़ाने वाले हैं। और भाई फिर इसके बाद आते हैं हमारे पास जो बच्चे प्रिपेयर हैं। ज्यादा टाइम नहीं लूंगा यार, दो से चार मिनट में वीडियो खराब खत्म कर दूंगा, क्योंकि आपका टाइम खराब नहीं करने का, ठीक है। तो अब जो बच्चे प्रिपेयर्ड है, जिनको लगता है हमारी Physics की प्रिपरेशन अच्छी है, हम उस Physics को सात दिन में प्रिपेयर कर लेंगे, बहुत बढ़िया यार, आप सात दिन में रिवाइज कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। उस टाइम पे भी आप वन शॉट लगा के, PYQs लगा के या हमारी रिवीजन सीरीज लगा के प्रिपेयर कर सकते हो। लेकिन आपको मैं बोल रहा हूं इन चार पांच दिन में ना थोड़ा बहुत टाइम आप यूटिलाइज कर लेना, थोड़ा बहुत टाइम यूटिलाइज करना और थोड़ा बहुत एक से दो घंटे निकाल के आप सिर्फ एनसीईआरटी क्वेश्चन को एक बार निपटा देना, क्योंकि एनसीईआरटी पोर्शन जितना स्ट्रांग होगा ना उतना ही ज्यादा स्ट्रांग होने वाले हैं आपके मार्क्स। मैं आपको लास्ट तीन दिन से बोल रहा हूं भाई, अगर आपको 35 स्कोर करने हैं तो आपको एनसीईआरटी स्ट्रांग करनी है। तो आपने एनसीईआरटी क्वेश्चंस को क्या करना है, अपना बढ़िया तरीके से पढ़ना है। एनसीईआरटी क्वेश्चंस की वीडियो, एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, एक आज 9:30 पे अपलोड हो जाएगी, उसकी लाइव क्लास होने वाली है, महामैराथन होने वाला है एनसीईआरटी क्वेश्चन का। तो सारे एनसीईआरटी क्वेश्चन लगा लेना इस टाइम पीरियड में, जिसके अंदर आप क्या करने वाले हो, जिस अभी इंग्लिश एग्जाम के पीरियड में। अगर मान लो आप लोग नहीं लगा पाते हो किसी रीजन की वजह से यार, क्योंकि बच्चे ऐसे होंगे, अब यार इंग्लिश एग्जाम की बात करता हूं, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका इंग्लिश एग्जाम ठीक ठाक प्रिपेयर होगा और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका इंग्लिश एग्जाम अभी तक प्रिपेयर नहीं होगा। अगर आपका इंग्लिश एग्जाम अभी तक प्रिपेयर नहीं हुआ है तो भाई मैं तो पहले बोलूंगा, पहला अपनी प्रायोरिटी को आप इंग्लिश को रखोगे, आपने पहले इंग्लिश को प्रिपेयर करना है। अगर आप यहां से टाइम नहीं निकाल पा रहे हो एनसीईआरटी क्वेश्चंस करने का तो कोई दिक्कत नहीं, हम इसको बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन प्रायोरिटी आपकी इंग्लिश रहेगी। लेकिन अगर आपका इंग्लिश थोड़ा सा मैनेज हो सकता है, अगर इंग्लिश के साथ साथ आप टाइम निकाल सकते हो तो भाई एनसीईआरटी क्वेश्चन जरूर कर लेना, ताकि वहां पे जाके हमारा स्ट्रेस थोड़ा सा कम हो और हम बढ़िया तरीके से रिवाइज कर पाए। पूरा साल पढ़ना और ये रिवीजन एक बराबर होने वाली है। अगर ये पूरा साल पढ़े हुए की मेहनत जो आपकी है इसका कोई फायदा नहीं होने वाला अगर आप अच्छे से रिवाइज नहीं कर रहे हो। तो रिवाइज करने के लिए बोल रहा हूं आपके पास सफिशिएंट टाइम होना चाहिए, वो सात दिन हम रिवीजन के लिए रखते हैं, इसलिए बोल रहा हूं एनसीईआरटी क्वेश्चंस लगा लो, एक से दो घंटे यूटिलाइज कर लो, चाहे मॉर्निंग के करो, चाहे इवनिंग के करो, चाहे आप लेट नाइट के करो, लेकिन एक से दो घंटे इंग्लिश एग्जाम से पहले निकाल के, मतलब इन प्रिपरेटरी हॉलीडेज में निकाल के आप Physics के एनसीईआरटी क्वेश्चन लगा सकते हो। तो भाई जो प्रिपेयर नहीं है उनके लिए तो मैंडेटरी है, एक दो घंटा निकालना पड़ेगा यार। इंग्लिश के साथ साथ चाहे आपको अपनी नींद को कम करना पड़े या अपने खेलने के टाइम को कम करना पड़े, खेलता तो इस टाइम के कोई नहीं होगा यार क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स है हमारे, तो बढ़िया तरीके से आपको मैनेज करना है। और इंग्लिश आपकी, फिर बोल रहा हूं, इंग्लिश आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है, आपको इंग्लिश को अच्छे से प्रिपेयर करना है। उसके बाद सात दिन की स्ट्रेटेजी आपको बता रखी है, आप अपनी स्ट्रेटेजी भी बनाओ, अपने शॉर्ट नोट्स भी बनाओ और बढ़िया तरीके से प्रिपेयर करो। तो भाई ये मेरा प्रॉपर वे था आपको बताने का भी कैसे आपने मैनेज करना है। एक दो घंटे जरूर निकाल लें, शेड्यूल अपने तरीके से बनाओ, किस टाइम पे जाके हमने Physics के एक लिए जो एक दो घंटे निकालने, किस टाइम पे निकालने, चाहे मॉर्निंग टाइम में निकालने, चाहे इवनिंग में, चाहे लेट नाइट में, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से पढ़ना चाहते हो। लेकिन मैं फिर बता रहा हूं how to manage this English. English हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है, Physics हम पढ़ेंगे लेकिन बहुत हल्के हल्के से धीरे धीरे करके पढ़ेंगे, लेकिन जोश नहीं कम करेंगे। उन सात दिन में हाई जोश कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे एनसीईआरटी क्वेश्चन लगा के जाएंगे तो हमारा माइंडसेट होगा भी हमने प्रिपेयर करा हुआ है। यहाँ पे वन शॉट लगा के जाएंगे तो हमारा माइंडसेट होगा भी हमने प्रिपेयर किया हुआ है। ठीक है, तो घबराना नहीं है यार, Physics के लिए मैं तुम्हारे साथ हूँ, इंग्लिश के लिए पढ़ लो। ये लास्ट डे की स्ट्रेटेजी थी जिसके अंदर आप मैनेज कर पाओ इंग्लिश के साथ साथ Physics. Thank you so much, मिलते हैं क्लासेस के अंदर। बढ़िया से वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, उनका भी स्ट्रेस थोड़ा सा कम हो जाएगा। चलिए फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।